Recently Moto ने एक जबरदस्थ phone G84 5G launch किया है budget को देखते हुए इसके specs बहुत ही तगड़े हैं और दिखने में भी amazing लगता है मैं पिछले एक week से इस phone को test कर रहा हूँ तो आज detail में सारी बाते बताऊंगा वैसे launching के time इस phone की price 20,000 रखी गई थी बट अभी sale में ये phone 18,000 में मिल रहा है इसके अलवा 1000 रुपे का card discount भी है सबसे बड़ी बात है इस price में 12GB RAM और 256GB storage मिल रहा है खर सारी बाते करेंगे सबसे पहले unboxing कर लेते हैं तो phone का box brown color में आता है और box open करते हैं तो back cover phone पे लगावा मिलता है साथ में 33W का fast charger और type A2C USB cable मिलती है तो phone के साथ सबी जरूरी accessories मिलती है बस screen guard लगावा नहीं आता है तो वो लगवाना पड़ेगा design check करते हैं तो इसमें पीछे vegan leather design दी गई है जो बहुत ही premium और attractive लगती है generally इस type की design 25-30 जारवाले phone में आती है सिर्फ design ही अच्छी नहीं है ये phone पतला और lightweight भी है और इस budget के सबसे handy phone में से एक है साथ ही इसमें IP54 की rating दी गई है तो normal पानी की बुंदों से इसको कुछ नहीं होगा security के लिए इसमें in-display fingerprint sensor मिलता है जो बराबर काम करता है इसकी display quality भी amazing है इसमें 6.55 inch की full HD plus P-OLED display मिलती है P-OLED display normal AMOLED display से ज़्यादा soft proof होता है मतलब गिरने पे इसके तूटने के chances कम होते है बाकी display quality अच्छी है खास तोर पे वीडियो में dark scene बहुत ही मस्त दिखते हैं YouTube में आप 1080p तक वीडियो इसमें देख सकते हो Netflix में Widevine L1 का support है बट HDR का support नहीं है और इसमें proper 120Hz सिफ्रेश rate दी गई है तो apps के animation fast feel होते हैं तेज दूप में आप इस phone को आराम से यूज़ कर सकते हो सब कुछ साफ और clear दिखाई देता है और इसक्रेय से safety के लिए display के उपर energy glass का protection मिलता है बाकी phone में dual stereo speaker मिलते है speaker की loudness और depth अच्छी है और speaker में Dolby Atmos and high-res audio का support भी है तो इसके speaker इस budget में one of the best है इसमें headphone jacka port भी मिलता है और यहां तक कि आप इसमें type-c earphone भी use कर सकते हो और type-c earphone के लिए बार-बार setting में जाके OTG enable करने की जुरुत नहीं है direct earphone लगाओ और must music सुनो बाकी इसमें Bluetooth earphone की connectivity भी अच्छी है software में Android 13 मिलता है और Moto की My UX UI मिलती है My UX मेरे सबसे favorite software में से एक है because यह use करने में smooth है और सबसे अच्छी बात है इसमें Bluetooth आप नहीं मिलती है और push notification भी नहीं आते हैं और update की बात करें तो इसमें Android 14 तक update मिलेगा और 3 साल तक security update मिलेगे हाँ अगर Moto इसके लिए Android 15 तक update promise कर देता तो मज़ा आ जाता बाकी software में gesture वाले तगड़े feature है जैसे phone को share करते हैं तो flashlight on हो जाती है twist करके front और back camera में switch कर सकते हैं इसके साथ ही इसमें secure folder भी मिलता है जिसमें सारी app की dual app बना के रख सकते हैं और personal photo और apps को log लगा के रख सकते हैं बाकी इसमें आप call recording कर सकते हो बट आगे वाले को announcement जाएगा की call recording हो रही है तो इस बात का आप धियान रखना performance की बात करें तो इसमें Snapdragon 695 processor मिलता है और RAM type LPDDR4X और storage UFS 2.2 मिलता है Antutu benchmark में phone का score 4.3 lakh आता है जो की budget wise अच्छा score है अब आप पूछोगे real life performance कैसी है तो इस phone का processor तो ठीक ठाक है लेकिन इसमें 12GB RAM है इसलिए ज़्यादा तर app background में ही रहती है तो app fast open होती है और regular use में ये phone बिलकुल नहीं अटकता है इसके अलवा इस phone के साथ आप ठीक ठाक गेमिंग कर सकते हो ये processor BGMI में 40 APS तर गेमिंग सपोर्ट करता है और gameplay बताऊं तो price के हिसाब से decent है और gaming में gyro sensor भी सही काम करता है performance के बाद camera पे आते हैं तो इस phone में 50MP का main camera और 8MP का ultrawide camera मिलता है साथ में optical image stabilization भी मिलता है मैंने phone से कुछ sample photo कीची है तो photo में detail अच्छी मिलती है HDR से ही काम करता है light control में थोड़ा improvement की जूरत है बाकि screen tone से ही आती है light में भी photo ठीक ठाक आते है back camera से आप 1080p 60fps में video बना सकते हो और stabilization भी अच्छा मिलता है front में selfies के लिए 16MP का camera मिलता है selfie photo में skin tone main camera से better आती है portrait photo भी अच्छी आती है राप को भी use linear like photo आती है front camera से भी आप 1080p में video recording कर सकते हो इसमें भी stabilization अच्छा है इसके साथ ही इसमें dual capture का feature है तो front और back camera से एक 7 video बना सकते हो इसके अलावा camera में slow motion, time lapse और portrait video जैसे जरूरी option दिये है overall budget wise देखा जाए तो camera काफी अच्छा है खास तोर पर selfie photo और भी अच्छे आते हैं और decent quality के video भी बना सकते हो बाकि ये phone hybrid sim slot के साथ आता है तो आप चाहे 2 sim या एक sim और एक memory card लगा सकते हो वैसे इसमें 256 GB storage है तो memory card के जुरूत नहीं पढ़ने वाली है इसके अलावा इसमें NFC का support भी है और दोस्तों इसमें 5000 mAh की battery है और battery backup surprisingly बहुत ही अच्छा है और डबे में 33 Watt का fast charging मिलता है जो इस phone को 80 minute में full charge कर देता है connectivity के लिए phone में 14 5G band का support है मैंने geosim के साथ phone को अलग अलग location पे use किया तो network और 5G speeds अच्छी मिल रही थी इसके अलावा phone में VONR call का support है मतलब आप call पे बात करते वे भी 5G internet चला सकते हो वरना इस budget में कई 5G phone ऐसे हैं जिनमें सिर्फ वोल्टी calling ही मिलती है तो उन phone में call पे बात करते time सिर्फ 4G internet चलता है इसलिए इस phone को मैं proper 5G phone बोल सकता हूँ क्योंकि इसमें VONR call का support है लेकिन एक बात का धियान रखना अभी VONR calling सिर्फ geosim में मिल रही है अब overall G84 के बारे में बोलूँ तो इसमें display quality बहुत ही बहतरीन है performance भी budget wise अच्छी है और एक user के लिए software experience बहुत माहिने रखता है वो इसमें smooth और clean मिलता है सबसे बड़ी बात है इसमें 12GB RAM है तो multitasking अराम से handle कर लेता है finally ये बोल सकता हूँ अभी 18,000 रुपे में जो best phone आ रहे हैं ये उनमें से एक है और आपको इसी budget में phone लेना है तो इसको एक बार check जरूर करना तो ये था मेरा इस phone के साथ experience बाकि आप channel पे नए हो तो subscribe जरूर करना ताकि future में ऐसे video मिलते रहें वापिस मिलते हैं अगले video में टेक केर बाई बाई